हेलो बच्चों, आज मैं बताऊंगी आपको दो बहनों की कहानी। इस कहानी को पढ़कर आपको कैसा लगा उसे आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरी कहानी पसंद आई तो इसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। तो चलिए जानते हैं दो बहनों की कहानी। जैसे गांव में दो बहनें रहती थीं। एक का नाम सुनीता था और दूसरे का नाम सुशीला। सुशीला बहुत ही ज़्यादा समझदार, जबकि सुनीता बहुत ही नकचढ़ी थी। सुशीला बहुत मेहनती थी और दयालु थी, सबकी मदद करती थी। वहीं सुनीता एक घमंडी लड़की थी। एक रोज़ सुशीला पानी भरने के लिए नदी के पास गई। वहाँ उसने देखा एक बूढ़ी औरत प्यास से तड़प रही थी। बूढ़ी औरत को देख के सुशीला उसको बहुत दया आ गई और उसने अपना भरा हुआ पानी उस बूढ़ी औरत को पिला दिया। जैसे ही उस बूढ़ी औरत ने पानी पिया, एकदम से वो बूढ़ी औरत एक खूबसूरत परी में बदल गई और उसने सुशीला को एक वरदान दिया। उसने वरदान दिया कि जब भी तुम बोलोगी तो तुम्हारे मुंह से मोती गिरेंगे। ये सुन के सुशीला बहुत ही खुश हो गई। सुशीला जब घर गई तो जैसे ही उसने बोलना शुरू किया तो उसके मुंह से हीरे मोती गिरने लगे। ये देखकर छोटी बहन सुनीता उसको जलन होने लगी और पता लगाने लगी कि ये कैसे हुआ। उसने सुशीला से पूछा कि ये कैसे हुआ। सुशीला ने बताया उसे कि वो पानी भरने गई थी, तब उसे एक परी ने वरदान दिया कि वो जब भी बोलेगी तो उसके मुंह से मोतियां गिरेंगी। ये सुन के छोटी बहन को बहुत ही लालच आ गई और वो भी निकल पड़ी नदी के किनारे। नदी के किनारे पहुंचते ही सुनीता ने देखा कि वहाँ कोई परी नहीं है। सुनीता ने देखा कि वहाँ एक बूढ़ी औरत है। सुनीता को वह बूढ़ी औरत दिखाई दी जो पानी की प्यासी थी। उसने छोटी बहन से पानी मांगा, लेकिन उसने औरत का अपमान किया और पानी देने से मना कर दिया और कहा, ये पानी सुंदर परी के लिए है। उसी वक्त बूढ़ी औरत सुंदर परी में बदल गई और उसने सुनीता को श्राप दिया। उसने सुनीता को कहा कि तुमने एक बूढ़ी औरत की मदद नहीं की जिसे इतनी प्यास लगी थी। जाओ, तुम जब भी बोलोगी तो तुम्हारे मुंह से कीड़े मकोड़े निकलेंगे।
और आखिर में वही हुआ, वो जब घर गई और उसने बोलना शुरू किया तो उसके मुंह से कीड़े मकोड़े निकलने लगे। तो बच्चों, इसीलिए कहते हैं कि हमें लालच नहीं करना चाहिए और दूसरों की मदद करनी चाहिए। अगर आपको ये मेरी कहानी अच्छी लगी है तो आप इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।